दोस्तों, आज के टाइम में हर काम ऑनलाइन हो रहा है और हर काम में आधार कार्ड यूज हो रहा है, चाहे वो अकाउंट खुलवाना हो, पैन कार्ड बनवाना हो, राशन कार्ड बनवाना हो, पासपोर्ट बनवाना हो, यहाँ तक कि अगर बच्चों का भी कोई काम कराना हो तो उसमें भी आधार कार्ड का यूज हो रहा है। लेकिन दोस्तों, आप आधार कार्ड का ऑनलाइन यूज तभी कर पाते हैं जब आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड हो। लेकिन दोस्तों, कभी-कभी ये भी पता नहीं चलता कि आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं। अगर है तो कौन सा मोबाइल नंबर है, किस मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस video में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे पता करेंगे कि आपके आधार कार्ड में आपका कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है या आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है। तो दोस्तों, आपके आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है और है तो कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, चेक करने के लिए अपने मोबाइल में किसी ब्राउज़र को ओपन करना होगा और इसमें सर्च करना होगा U I D A I. उसके बाद सबसे ऊपर में U I D A I dot government dot in लिखा होगा, इस पर क्लिक करना होगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें कि ऐसे ही video का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। दोस्तों, इस पेज पे आने के बाद गेट आधार लिखा होगा तो यहाँ कुछ नहीं करना है, नीचे चलना होगा, अपडेट आधार होगा, यहाँ भी कुछ नहीं करना है। इसके नीचे आधार सर्विसेज है तो यहाँ आधार सर्विसेज में वेरीफाई एंड आधार नंबर पे क्लिक करना होगा। उसके बाद U I D A I dot G O V dot in से लिखा होगा तो यहाँ से कैंसिल और ओके का ऑप्शन आएगा तो ओके पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। इस पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप डायरेक्ट वहां क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं या मैंने जैसे सर्च करके आया वैसे भी आ सकते हैं। दोस्तों, इस पेज पे आने के बाद इंटर आधार नंबर और इंटर सिक्योरिटी कोड लिखा होगा तो यहाँ इंटर आधार नंबर में अपने आधार नंबर को इंटर कर लेंगे और इंटर सिक्योरिटी कोड में इंटर सिक्योरिटी कोड के ऊपर कैप्चा दिखा रहा है, इसको इंटर कर लेंगे। आधार नंबर और सिक्योरिटी कोड इंटर करने के बाद नीचे में प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार लिखा होगा तो यहाँ से प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार पे क्लिक कर देंगे। प्रोसीड एंड वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपका आधार नंबर और एग्जिस्ट लिखा होगा और नीचे में आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट लिखा होगा और यहाँ पे एज, जेंडर, स्टेट और मोबाइल नंबर दिखा रहा होगा। तो दोस्तों, सबसे नीचे में आपका मोबाइल नंबर दिखा रहा होगा कि आपका आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है, उस मोबाइल नंबर का लास्ट का तीन लास्ट का तीन डिजिट दिखा रहा होगा। तो दोस्तों, आप यहाँ से लास्ट के तीन डिजिट को देख के आप वेरीफाई कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है। और दोस्तों, अगर कोई मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो यहाँ मोबाइल के सामने कोई नंबर नहीं लिखा होगा, बिल्कुल ब्लैंक होगा। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं और है तो कौन सा मोबाइल नंबर लिंक है चेक करना समझ में आ गया होगा और video अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा हो तो video को लाइक और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें कि ऐसे ही video का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे।